नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन छात्रों के लिए है जो छात्र किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी Testbook के इस ऑफर का लाभ ले सकते हैं। एक क्वार्टर डिस्काउंट ऑफर है, इसकी लास्ट डेट 19 सितंबर है। यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है चार सौ निन्यानवे वाला प्लान तीन सौ पचहत्तर रुपये का तब हो जाएगा जब आप TWP कोड को यूज करेंगे। ये ईयरली पास है, इस पास को लेने से आपको एक साल के लिए बहुत सारी परीक्षाएं, लगभग साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा परीक्षाओं के mock test मिल जाएंगे। सभी mock test आप दे सकेंगे। Testbook के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं कि ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जिसमें साढ़े पाँच सौ एग्जाम तो हैं ही, साथ में तेरह लाख से ज़्यादा विद्यार्थी जुड़े हुए हैं। तैंतालीस हज़ार mock test आपको मिलेंगे एक साल के लिए और बारह लैंग्वेज में ये उपलब्ध है। बस कोड याद रखिएगा TWP और लिंक इसकी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली सूचना हम UPSSSC से ही शुरुआत करेंगे और UPSSSC में जैसे लिखा हुआ सचिव ने दी सभी भर्तियों के कार्यक्रम की जानकारी। और सुबह की वीडियो में मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी कि बहुत सारे छात्र आज UPSSSC जाएंगे और विभिन्न भर्तियों के बारे में भी जानकारी मिलेगी, लेकिन खासतौर से ये विद्यार्थी सहायक सांख्यिकी अधिकारी aso के थे। इन विद्यार्थियों का कहना यह है कि इसमें, इस भर्ती में बहुत कम विद्यार्थियों ने भाग लिया है और UPSSSC को जल्दी से इस भर्ती का परिणाम जारी कर देना चाहिए। काफ़ी दिनों बाद इस भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था और क्या वार्ता हुई ये तो बताऊंगा ही, लेकिन ये बता दूं कि ये विद्यार्थी लगातार प्रयास कर रहे हैं और ये विद्यार्थी आज मुख्यमंत्री आवास भी गए थे, उप मुख्यमंत्री के यहाँ भी गए थे, वहां पर भी ज्ञापन दिया और वहां पर UPSSSC की कार्यप्रणाली की शिकायत की है और उन्होंने आश्वासन दिया है कि हम जो है अपने पोर्टल से UPSSSC से पूछेंगे कि आखिरकार ऐसा क्यों हो रहा है, भर्तियां क्यों लेट चल रही हैं। यहाँ पर इन्होंने देखिए लिखा 2019 के बारे में कि ये जो भर्ती है 22 मई को हुई थी, इसमें दस हज़ार एक सौ चौवालीस विद्यार्थियों ने ही आवेदन किया था और लगभग 50% विद्यार्थी इस परीक्षा में शामिल हुए थे। बात सही है, इससे भी कम विद्यार्थी शामिल हुए थे। और जहां ये जानकारी मिली है कि लगभग सैंतालीस सौ विद्यार्थी इस परीक्षा में, में बैठे हैं। नीचे लिखा है कि श्रीमान जी, जैसे कि हम पता है कि स्वास्थ्य विभाग की भर्ती को मुख्यमंत्री द्वारा प्राथमिकता में रखा गया है। मान लीजिए हमारे विज्ञापन में 620 पद से अधिक स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत ही आते हैं, जो कि शोध अधिकारी के पद हैं, इसलिए भर्ती को प्राथमिकता में रखा जाए और आपसे निवेदन है। और यहाँ पर ये 19 सितंबर की डेट पड़ी हुई है और ये सब यहाँ पर सिग्नेचर है बहुत सारे छात्रों के और ये इन्होंने यहाँ पर UPSSSC को दिया है ये वाला ज्ञापन। और ये जो ज्ञापन है ये विद्यार्थियों ने दिया है उप मुख्यमंत्री को, इसमें भी वही सब बातें लिखी हैं, कितने आवेदक हैं और यहाँ पर ये अधीनस्थ को दिया है और ये विद्यार्थियों ने मुख्यमंत्री कार्यालय में जाकर के दिया है। ये देखिए लिखा माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार और यहाँ पर ये इन्होंने ये लिखा हुआ है। सचिव साहब आज निकल करके आए और काफ़ी अच्छी तरीके से इन विद्यार्थियों से बात की, आश्वासन दिया और भी बहुत सारी भर्तियों के बारे में भी कहा।
aso की सबसे पहले बात कर लेते हैं, चूँकि ये विद्यार्थी ज़्यादातर सभी अभ्यर्थी aso के ही थे, सहायक सांख्यिकी अधिकारी के। इनसे विद्यार्थी, इन विद्यार्थियों से ये कहा कि दिसंबर तक आपकी जो भर्ती है वो कंप्लीट करा ली जाएगी। फाइनल परिणाम दिसंबर में जारी कर दिया जाएगा, नवंबर में डीवी के लिए कॉलिंग कर ली जाएगी। अभी प्राथमिकता में कुछ भर्तियाँ हैं, उस पर यूपी ट्रिपल एस लगा हुआ है। प्राथमिकता किन भर्तियों को लेकर के है वो सभी छात्र सुन ले, सभी के लिए उपयोगी है। नंबर एक पर जूनियर असिस्टेंट के लिए उन्होंने कहा, नंबर दो पर लोअर की भर्ती के लिए उन्होंने कहा, यूडीए एलडीए भी नंबर तीन पर है। ये लगातार इन भर्तियों पर काम हो रहा। पहले इन भर्तियों को उन्होंने कहा कि हम खत्म कर देंगे, यूडीए एलडीए की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और उसके बाद में आपका जो सहायक सांख्यिकी अधिकारी है aso पर भी काम होगा, लेकिन इनके बाद होगा जब ये परिणाम जारी कर लेंगे। और कुछ और भी बातें हुई वहाँ पर, जैसे कि एएनएम के लिए उन्होंने कहा कि देखिए इसमें एएनएम की भर्ती में इसलिए देरी हो रही है क्योंकि इतनी सारी याचिकाएं आ रही हैं, कोर्ट जवाब मांग रही है, कोर्टों बहुत सारे कोर्ट केस हो गए हैं जिसकी वजह से इसमें देरी हो रही है। विद्यार्थी खुद ही भर्ती को फंसा देते हैं, कभी कोई बात कभी कोई बात को लेकर कोर्ट चले जाते हैं, कहीं आरक्षण के मामले को लेकर के, कभी किसी मामले को लेकर के, तो इसकी वजह से थोड़ा सा देरी हो जाती है। और सचिव साहब ने अपनी पूरी व्यवस्था बताई, पूरे कार्य के बारे में बताया। पीईटी के बारे में भी चर्चाएं हुई कि पीईटी जो है वो आपकी समय से हो रही है, पीईटी में कोई भी डिले नहीं होगा। और जो जूनियर असिस्टेंट 2019 लोअर और यूडीए एलडीए के बाद में पीईटी के बारे में जानकारी मिली, एएनएम के बारे में उन्होंने खुद बताया कि देरी क्यों हो रही है। और वहीं पर एक बात और निकल करके आई है कि 19 दिसंबर जेई की जो भर्ती हुई थी उसकी भी डीवी अक्टूबर में करवा रहे हैं, ये डीवी अक्टूबर में जेई 2016 उसको भी जल्दी कंप्लीट करेंगे इन्होंने कहा है। और उन्होंने कहा कि यूपी ट्रिपल एस सी की पूरी की पूरी कोशिश है कि जल्दी जल्दी जितनी पेंडिंग भर्तियां हैं उनका कार्य समाप्त हो जाए। और जो छात्र वहां पर गए थे इन छात्रों से वार्ता हुई है मेरी, और प्रवीण मौर्य खासतौर से जिन्होंने इन सभी भर्तियों के बारे में जानकारी दी कि आज सचिव साहब से क्या बात हुई। अगली सूचना allahabad University की पुलिस की बर्बरता जारी है। allahabad University में छात्र संघ का आंदोलन लगातार चल रहा है। पहले तो ये आंदोलन छात्र संघ बहाली को लेकर था, लेकिन अब जब 400% फीस बढ़ा दी गई है उसको लेकर के विद्यार्थी प्रदर्शन कर रहे हैं। ये देख सकते हैं जैसा कि नारे लगते हैं कि जब जब योगी सरकार डरती है पुलिस को आगे करती है, तो आप यहाँ पर सीधे प्रत्यक्ष उदाहरण दे सकते हैं। और यही कारण चाहे प्राथमिक शिक्षक भर्ती हो या कोई भी धरना प्रदर्शन आंदोलन, वो इस समय कमजोर हुआ है। पुलिस बर्बरतापूर्वक छात्रों को यहाँ से देखिए किस तरीके से घटी घसीट रही है। पढ़ने लिखने वाले छात्र हैं, प्रतियोगी छात्र अपनी मांग रख रहे हैं कि फीस बहुत ज़्यादा रखी गई है, इस फीस को वापस लिया जाए, केवल इतनी सी बात है। लेकिन प्रशासन आड़ा हुआ है। पैसे कमाने के और भी जरिए हो तो हो सकते हैं, लेकिन विश्वविद्यालय या विद्यालय पैसे कमाने के जरिया नहीं होता है। और ये देख सकते हैं आप लोग किस तरीके से बर्बर तरीके से पुलिस ने लाठीचार्ज की और इनको घसीटा है। आज एक छात्र ने आत्मदाह का भी प्रयास किया। और अब अगली बात करेंगे हम लोग सभी भर्तियों में दो साल की छूट। तो ये है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में तो यही होता है, लाठीचार्ज और मुकदमे 115 छात्रों पर मुकदमे भी दर्ज करवाए गए। अब देखिए दूसरे राज्यों में क्या हो रहा है। मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री ने एज रिलैक्सेशन दे दिया। ये देखिए पीसीएस में परीक्षा में केवल एक वर्ष के लिए आवेदक की अधिकतम आयु तीन साल बढ़ाने का फैसला हम कर रहे हैं। ये मध्य प्रदेश में लागू हो गया है। और और ये है राजस्थान में। दो दिन पहले राजस्थान ने सभी प्रतियोगी परीक्षा में दो साल की उम्र सीमा में छूट दे दिया है। और विद्यालय यहाँ पर यहाँ पर विद्यार्थियों ने क्या नहीं किया है, दरोगा भर्ती में कोर्ट तक गए, धरना प्रदर्शन भी हुआ, लेकिन विद्यार्थियों के ऊपर मुकदमे, लाठीचार्ज, यही सब होता रहता है। तो मध्य प्रदेश में एज में छूट दी गई दे दी गई है। उत्तर प्रदेश में ना तो EWS को एज में रिलैक्सेशन दिया गया, मतलब कोई भी छात्र खुश नहीं है, ऐसा नहीं है। उधर एमआरसी आरसी ये जो आरक्षण वाले विद्यार्थी देख सकते हैं आप लोग, ये इनका तो मुकदमा चल रहा है, इनके साथ तो घोटाला हो गया। EWS वाले छात्र भी चाहते हैं कि एज में छूट दी जाए, लेकिन उनको छूट नहीं दी जा रही उत्तर प्रदेश में। उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, अगर आप लोग उनके समूह से जुड़ना चाहते हो तो आप लोग जुड़ जुड़ सकते हैं। पुलिस भर्ती में छूट मांग रहे हैं विद्यार्थी और दरोगा भर्ती में छूट मांग रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार दे, दे नहीं रही है। तो ये जो विद्यार्थी इन्होंने ग्रुप बनाया है, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी। मैं उससे विद्यार्थी ने अनुरोध किया था कि सर अब आप हमारी लिंक जो है वो बता दीजिएगा, तो मैंने अब बता दिया है, आप लोग चाहें तो उसमें जुड़ सकते हैं। खैर बात कर कि आज सुनवाई हुई थी, इसकी पहले तेरह तारीख को हुई थी। आज जब तेरह को सुनवाई हुई थी तो रिक्त पदों का विवरण मांगा गया था और कि उनहत्तर हज़ार में कितने विद्यार्थियों ने ज्वाइन नहीं किया है, तो इसका जो विवरण है वो भेज दिया गया है। और आज इस केस की सुनवाई हुई सेकेंड हाफ में, अभी थोड़ी देर पहले लगभग ढाई तीन बजे। और अब इस केस की सुनवाई कल होगी, फ्रेश केस के बाद में इस केस को कल सुना जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा दो तारीखें और एक कल एक और, बस इससे ज़्यादा नहीं होगा। इसके इंतजार इसलिए भी है लोगों को, सभी लोगों को, कि जैसे ये अड़सठ सौ का विवाद समाप्त होता है वैसे हो सकता है कि नई शिक्षक भर्ती शुरू हो। क्योंकि बेसिक शिक्षा मंत्री हमेशा यही बोलते हैं कि जब तक पुराना मामला चलेगा अड़सठ अड़सठ हज़ार पाँच सौ का और उनहत्तर हज़ार तब तक हम नई भर्ती नहीं लाएंगे। तो अब ये भर्ती समाप्त होने वाली है। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में विद्यार्थियों को एनओसी मिली गई है, वो नियुक्ति प्रक्रिया चली रही है, बस केवल एक ही मामला बचा आरक्षण वाला। अगर ये कंप्लीट हो जाएगा तो हो सकता है कि आपकी नई शिक्षक भर्ती का जो मामला है वो शुरू हो। बात करते हैं lekhpal भर्ती परिणाम की। ताज़ा जानकारी ये मिली है कि lekhpal भर्ती में लगातार तेजी से काम हो रहा है और इसका जो परिणाम है कि या पंद्रह नवंबर के पहले पहले जारी हो जाएगा और हो सकता है कि अक्टूबर के लास्ट में ही lekhpal भर्ती का परिणाम जारी कर दिया जाए। बिल्कुल ताज़ा खबर है, पुख्ता न्यूज़ है। और इस भर्ती में कोई भी विवाद नहीं है। विद्यार्थी भले ही कोर्ट चले गए हों कन्या विद्याधन के मामले को लेकर के, जो क्वेश्चन को लेकर के, लेकिन उसे कुछ होगा नहीं। और ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।